नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया वॉइस पर Aaj Ka Akhbar. मैं हूँ आपके साथ उन्नति भटनागर। तो कम समय में ज्यादा जानकारी के साथ अलग-अलग अखबारों के साथ मैं मौजूद हूँ आपके साथ। और शुरुआत करते हैं आज की 10 बड़ी खबरों की, जो कि आज पूरे दिन सुर्खियाँ रहने वाली हैं या जो कल की बड़ी सुर्खियाँ थी जिनको आज फ्रंट पेज पे प्रमुखता दी गई है। तो सबसे पहले रुख कर लेते हैं दैनिक जागरण की खबर का, जहाँ दैनिक जागरण ने प्रमुखता से इस खबर को दिखाया है। पंचतत्व में विलीन हुए राष्ट्र के सपूत, जहाँ देश के प्रथम सीडीएस बिपिन रावत कल पंचतत्व में विलीन हुए, पूरे सैन्य सम्मान के साथ उन्हें आखिरी अलविदा कहा गया है और इस खबर को दैनिक जागरण ने प्रमुखता से दिखाया है। तो वहीं दूसरी खबर है नवभारत टाइम्स से, जिसको प्रमुखता दी गई है, जहाँ रोहिणी कोर्ट में सख्त किए गए सुरक्षा के इंतजाम। जहाँ रोहिणी कोर्ट में बम धमाके के बाद सुरक्षा व्यवस्था और ज्यादा कड़ी कर दी गई है, क्योंकि प्रशासन पर कई तरीके के सवाल खड़े किए जा रहे थे कि आखिर इस तरह से किस वजह से सुरक्षा में चूक हुई, जिस वजह से ये बम धमाका हुआ है। अब उसको देखते हुए व्यवस्था को और ज्यादा सुनिश्चित कर दिया गया है, व्यवस्था को और ज्यादा सख्त कर दिया गया है। तो उसको, उस खबर को प्रमुखता दी है नवभारत टाइम्स ने। तो वहीं तीसरी खबर है कि राजधानी में 10 लाख से ज्यादा टू व्हीलर्स की प्रदूषण जाँच अभी बाकी है। इतनी तेजी के साथ प्रदूषण बढ़ रहा, बढ़ रहा है राजधानी में कि इसकी वजह से दिल्ली सरकार को स्कूल बंद करने पड़ रहे हैं। बार-बार ये फैसला जो है दिल्ली सरकार के लेना पड़ रहा है, क्योंकि केंद्र की तरफ से भी लगातार प्रेशर और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी फटकार लगाई जा रही है कि किस तरह से प्रदूषण बढ़ रहा है और राज्य सरकार और केंद्र सरकार क्या कर रही है। और उसके बावजूद राजधानी में 10 लाख से ज्यादा टू व्हीलर्स ऐसे हैं जिनकी प्रदूषण की जांच होनी अभी बाकी है। तो इस खबर, खबर को प्रमुखता दी गई है, नवभारत टाइम्स ने इस खबर को प्रमुखता दी है। तो वहीं चौथी बड़ी खबर दैनिक भास्कर ने इसे प्रमुखता से दिखाया है और सबसे अलग हेडलाइन दैनिक भास्कर की है, जहाँ लिखा गया है कि देश में जब से ओमिक्रॉन आया टीके बढ़ने के बजाय 8.5% घट गए हैं। तो यानी जिस रफ्तार के साथ वैक्सीनेशन होना चाहिए था वो वैक्सीनेशन की जो रफ्तार है अब कम पड़ गई है और ऐसे समय में कम पड़ी है जब कोरोना का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन भारत में भी दस्तक दे चुका है। उसके बावजूद दैनिक भास्कर के अनुसार ये लिखा गया है कि देश में जब से ओमिक्रॉन आया है टीके बढ़ने के बजाय 8.5% घट गए हैं। इसकी चिंता जाहिर करते हुए दैनिक भास्कर ने इसे प्रमुखता से इस खबर को दिखाया है। तो वहीं पांचवी खबर जो प्रमुखता से दिखाई गई है दैनिक भास्कर की तरफ से ये है, जहाँ किसानों की वापसी आज से, स्वागत में बरसेंगे फूल। जहाँ किसान जो है लंबे समय से आंदोलन कर रहे थे, लेकिन केंद्र के नए प्रस्ताव आने के बाद किसानों ने उस पर मंथन किया, बड़े फैसले लिए गए किसानों की तरफ से और आखिरकार इस आंदोलन को खत्म करने का ऐलान संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से कर दिया गया। और उसके बाद किसानों की आज घर वापसी शुरू हो गई है, जहाँ किसानों ने अपने टेंट उखाड़ने भी शुरू कर दिए हैं, उनकी घर वापसी हो रही है। इस मौके पर उनका स्वागत किया जा रहा है कि वो एक तरीके से एक जीत हासिल करके आए हैं, जहाँ केंद्र के साथ उनका नेगोशिएशन जो है संभव हो पाया है। तो इस खबर को प्रमुखता से दिखाया है दैनिक भास्कर ने। तो ये थी पाँच प्रमुख बड़ी खबरें।
अब रुक कर लेते हैं छठी अगली खबर का। हिंदुस्तान से है, जहाँ हिंदुस्तान ने भी इसे प्रमुखता दी है। सर्वोच्च सैन्य सम्मान से सेनापति की विदाई, जहाँ देश के प्रथम सीडीएस बिपिन रावत एक हादसे का शिकार होकर शहीद हुए हैं और उसके बाद उनको पूरे सैन्य सम्मान के साथ अलविदा कहा गया। आखिरी विदाई उनको दी गई सत्रह तोपों की सलामी के साथ उनको, उनके आखिरी सफर पर वो रहे और लोगों ने नम आँखों के साथ उन्हें अलविदा कहा है। इस खबर को प्रमुखता से हिंदुस्तान ने भी दिखाया है। तो वही रुख कर लेते हैं अगली खबर का। तो अगली खबर भी हिंदुस्तान से है, जहाँ एनसीआर में प्रदूषण पर पाबंदियों से छूट मिलेगी। जहाँ एनसीआर में प्रदूषण जिस तेजी के साथ बढ़ रहा था, तमाम मेजर दिल्ली सरकार की तरफ से लिए गए और उसके बाद अब जो पाबंदियाँ लगाई गई थी, जिस तरह से प्रदूषण नियंत्रण में आ रहा है, उसको देखते हुए दिल्ली सरकार की तरफ से अब प्रतिबंधों में ढील देने की भी तैयारी जो है की जा रही है, पाबंदियों में छूट देने की तैयारी की जा रही है ताकि लोगों को राहत मिल सके, क्योंकि लंबे समय से लोग कोरोना की वजह से पाबंदियों से घिरे हुए थे और उसके बाद अब प्रदूषण की वजह से लोगों पर पाबंदियां लग गई हैं। कई ऐसे जरूरी चीजें हैं जिन पर पाबंदियां लगी हैं और उन पर अब ढील देने की तैयारी हो रही है। तो इस खबर को हिंदुस्तान ने प्रमुखता दी है। तो वहीं आठवीं खबर, ओमिक्रोन के नए मामलों ने चिंता बढ़ाई, जहाँ ओमिक्रोन के नए मामले जो हैं एक के बाद एक करके सामने आ रहे हैं और ओमिक्रोन की दस्तक अब भारत में भी हो गई है। ऐसे में भारत सरकार चिंतित है, अलग-अलग राज्य सरकारों को अलर्ट पर रखा गया है कि तेजी के साथ कार्य किया जाए और इस संक्रमण को रोकने के लिए प्रयास किया जाए, जिसको देखते हुए कई बड़े प्रयास भी किए जा रहे हैं। जिस तरह से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर प्रतिबंध लगाया गया है जनवरी तक, उसको देखते हुए भी राज्य सरकारें पूरी तरह से अलर्ट नजर आ रही हैं। लेकिन फिलहाल ओमिक्रोन के जो नए मामले तेजी के साथ सामने आ रहे हैं, उसको देखते हुए चिंता लगातार बरकरार है। तो वहीं नवी खबर हिंदुस्तान ने प्रमुखता दी है, जहां फ्रंट पेज पे ही है ये खबर। अफगानिस्तान से 10 भारतीयों समेत 104 लोग दिल्ली लाए गए हैं। तो अफगानिस्तान पर तालिबान का जबरन कब्जा हुआ और इस कब्जे के बाद कई ऐसे भारतीय नागरिक वहाँ पर फंस गए, उनको लगातार इवैक्यूएट किया जाता रहा और भारत सरकार जो है पूरी तरह से प्रतिबद्ध रही कि अपने भारतीयों को वहाँ से सुरक्षित लाया जाए। और इसी कड़ी में लगातार भारत सरकार की तरफ से प्रयास किया जा रहा था कि अभी भी जो लोग फंसे हैं उनको इवैक्यूएट किया जाए और आखिरकार इवैक्यूएट किया गया है और अफगानिस्तान से 10 भारतीयों समेत 104 लोग दिल्ली लाए गए हैं। तो इस खबर को भी प्रमुखता दी है हिंदुस्तान ने। तो वहीं दसवीं और आखिरी खबर, जहाँ अदालतों में 24 घंटे निगरानी की व्यवस्था करे पुलिस। तो जिस तरह से रोहिणी कोर्ट में जो हादसा हुआ है, जहाँ एक बम धमाका होता है रोहिणी कोर्ट के अंदर, और इसको देखते हुए सुरक्षा व्यवस्था पर कई बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं कि किस तरह की सुरक्षा व्यवस्था थी कि बम को इस तरह से अंदर ले आया गया और कोर्ट के अंदर वो बम धमाका हुआ है, जिसके बाद ये अब अपील की गई है, कोर्ट की तरफ से साफ हिदायत दे दी गई है कि अदालतों में 24 घंटे निगरानी की व्यवस्था की जाए, यानी 24 इंटू सेवन मॉनिटरिंग की जाए, ताकि इस तरह की कोई भी चूक अब दोबारा सामने ना आए, उसको लेकर साफ हिदायत दी गई है। तो ये 10 प्रमुख बड़ी खबरें थी जो आज हमने आपको बताई। जिनके पास समय कम है इस भागदौड़ भरी जिंदगी में, वो इन 10 खबरों के जरिए जान सकते हैं कि क्या कुछ चल रहा है और आज क्या कुछ सुर्खियां रहने वाली हैं। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए इंडिया वॉइस।